कर दोड़ी एकशल खुर ऑज़न तो सब्सक्राइब हैं तो इसकी पहले क्लास में हम लूगाने दूधर सौரफिस कैसा हुगा पफैक्ट्ली क्या हो कि परफेक्ली क्या होगा एपजार्बीन होगा तो उसकेस में रेडियेशन प्रेसर यदि नॉर्मल इंसिडेंस है तो कितना होता है अभी आज मैं डायलेक कीडर करों अब लिक इंसिडेंस तो हमने कल देखा था इसके पाले गलास में यदि परफेक्ली रिफ्लेक्टिंग तो उस situation में जो radiation pressure होता है वो क्या होता है I upon क्या होता है C होता है क्या होता है I upon C होता है आज हम अलग टाइप का एक question देखेंगे कि जब surface क्या होगा partially क्या होगा reflecting हो ठीक है I mean perfectly reflecting surface नहीं हो उस situation में और incidence क्या ओलाइट जह है normal के साथ surface एधीटा एंगल पक्या है इंस्डेंस हो रहा है उस situation में radiation pressure हम कैसे calculate को इसके बारे में हम देखेंगे अब देखो यहाँ क्या है कि सबसे पहले हमको क्या करना है कि number of incidents photon आपको क्या करना है calculate करना है ठीक है क्या करना है number अब यहां मैंने क्या किया कि light जो incident हो रहा है उसकी intensity कितनी है आई है ठीक है अब यहां क्या होगा जब perfectly reflecting surface नहीं होगा तो कुछ photons क्या होगे absorb हो जाएंगे और कुछ photons क्या होगे reflect हो जाएंगे ठीक है तो कितने photon reflect होंगे उसको कैसे decide करते हैं तो depend करता है कि surface का nature क्या है ठीक है ठीक है तो उसके लिए हैं क्या define करते हैं reflection coefficient करते हैं reflection coefficient कितना होता है number of photons per second being reflected divided by number of photons per second being incidence जितना photon एक सेकंड में क्या हो रहा है incidence हो रहा है that photon and जितना photon क्या हो रहा है एक सेकंड में reflect हो रहा है उसकी ratio क्या बोलेंगे reflection coefficient लूटेंगे तो यह जो 씨 प्राइफ़ मेंगे उसकता है उसकता है और थैपले के firefighting त्वेविषन की यह अधर्यों क्या हो जाएंगा जीरुग हो जाएगा ठीक है I mean number of reflected photon क्या हो जाएंगे जीरो हो जाए उसी तरह क्या होगा absorption coefficient क्या होता है कि number of photons absorbed by the surface divided by क्या होगा total number of photons incidence by the surface ठीक है तो हमको either क्या होगा number of reflected photons या number of absorbed photons calculate करना है उसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा पाहले incidence photon calculate करना पड़ेगा अब देखो incident यहां मैंने मां लिया है कि यह जो एरिया है यह क्या दिया हुआ है यह दिया हुआ है तो जब हम intensity लेखते हैं intensity is equal to क्या होता है intensity is equal to energy per unit time per unit area normal to the area अब देख उस सर्फिस कैसा यदि ऐसे सर्फिस यह दिया होता है तो हम डायरेक्ट वही consider कर लेते लेंगे यह दिया हुआ है कि light कैसे incident हो रहा है ऐसे incident हो रहा है इसका यह वाला component लेंगे क्योंकि component of area perpendicular to the direction of incidence of the light is consider कर रहेंगे जब हम intensity लेखना है cross-sectional area cross-sectional area का मतलब क्या होगा कोई वी चीज फ्लो हो रहा है उसके perpendicular वाला area ठीक है तो इसलिए हमने एक जो एंगल यह जो एलिया है अब क्या होगा intensity का होता है देखो तो number of photo incident per second आई हो तो total energy incident कितना हो जाएगा पर second hc upon क्या हो लेमडा और इसके area से कौन से area यह वाला area से यदि हम divide कर दें तो क्या मिल जाएगा आपको intensity मिल जाएगा यही ध्यान रखना है यहां भी theta equal to 0 रखोगे तो यहां से हम लिख सकते हैं कि ni क्या हो जाएगा ni देखो दियान से ni number of incident photon is equal to क्या होगा i lambda a cos theta upon क्या हो जाएगा lambda a cos theta upon क्या हो जाएगा hc यही होगा ना क्या होगा hc अब हम बता सकते हैं कि total number of reflected photons per second कितना होगा ठीक है ni क्या है number of incident photon per second nr क्या है number of photons reflected per second take कितना हो जाएगा r into क्या हो जाएगा ni ni क्या value हम यहां से रख देंगे और number of photon being absorbed is equal to क्या होगा a a into क्या होगा n i एक शीच और ध्यान देना है यहां से हम लिख सकते हैं देखो तो a plus r is equal to क्या लिख सकते हैं देखो तो nr upon क्या होगा n i plus क्या दिखेंगे na upon क्या होगा ni और इसको जब add करोगे तो ही क्या होगा n i plus क्या होगा n a upon क्या होगा sorry n r i और this will be क्या होगा बाई इभी ध्यान रखना है कि a plus r is equal to क्या होगा 1 तो a is equal to क्या होगा 1 into क्या होगा r होगा समझ में आए ना तो यहां से आप इभी लिख सकती हो देखो n r number of क्या होगा i I mean r i lambda ठीक है a क्या होगा cos theta upon क्या हो जाएगा let's see और क्या लिखोगे n a जब लिखोगे तो क्या लिखोगे 1 minus r into क्या होगा lambda a 1 minus r i lambda a cos theta upon क्या हो जाएगा let's see इससी यह मालूम चल्याएगा कि number of photons reflect होगा और कितने number of photons और reflect हुए और कितने number of photons क्या होगे absorbed हुए इस formula से हम क्या कर सकते हैं ठीक है अब यह ध्यान देना है कि अब आपको भी मालूम है कि देखो यहां क्या होगा इसके momentum के दो component होगा समझ में आना एक momentum का क्या हो जाएगा h upon क्या हो जाएगा लाइट ऐसे instant हो रहा तो यह क्या हो जाएगा इसके यह पैरलेल हो जाएगा इधर जो component हो जाएगा अच एच अपान क्या हो जाएगा और यह वाला जो कॉंपोनेंट होगा क्या होगा एच अपन लेमडा इंटी क्या को अब यह क्या मोमेंटुम मैं ना ठीक है समझ में आना क्या हो जाये का मुमेंटम एसे इंसलेंट हो रहा है यह तो मैंने बताया था ज़िए आप आप से कोई पूछे कि नंबर आप फोर्टॉंस के द्वारे कितने फोर्स लग रहा है है ना तो नमबर आफ एब्जॉर्ब फोर्टॉंस यह वज्जा से ठीक है फोर्स पे प्लेट पे फोर्स कितना लाएगा इहीं आप कैल्कुलेट कर सकते हो क्या लिखोंगे रीटऑ शेंच इन लिनियर मोमन्टम इनगया हो最近 जाएगा अशॉअ है तो यहां से लिक तैने हैं फॉर्मिन्टम इंसिडन्स है असोसीट होगा H जाफम लेंडा यां से हमी छीज़ सकते हैं कि immersion सकते हैं कि मर भाप अ ज़िए बाइब किया भापं साथ वोगा कि ऑसितोफिंटर से पीजुकर बीज़ुकर कि तुटर्ण कि पॉट Was ठीक है तो इसको लिखे एफ आर ये कितना हो जाएगा बता सकते हो तुम डायक्ट मैं लिखे रहा हूं यह ऐसे एब्जर्ब हो रहा है तो यह लाएगा ना ऐफ आरन इस एकवल टू डिफेंगा क्या लिखेंगे लेगों तो क्या लिखेंगे nota ऐंट विखेंगे लेंबडा लेंटउ क्या होगा प्री उन्द 円धिआ यहां से वालू रख दो तो देखो क्या मिला माइनस आर इंतु मिल जाएगा है यह आपन लेंडा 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 याद रखना सफेस में लेगा वह अला कॉंपोननेंट लिए हैं तभी हम ने यह क्या है यह क्या है तो इसके बज़े से कभी कर पुछा जाएगा कि कितना क्या हो जाएगा कितना आप से पुछाए कितना फोर्स लेगा इसलिए मैंने बता दिया है कि अब यहां इसके बाद आप से कोई पूछे कि आपसे पुछा जाएगा कि फोर्स डू टू क्या होगा अभी यहां लिखते हैं क्या होगा फोर्स नॉर्मल फोर्स इंपल लिख रहा है ना नॉर्मल फोर्स अम लिख रहा है नॉर्मल फोर्स क्या होगा ओन इभी नॉर्मल फोर्स है याद रहें नॉर्मल फोर्स ओन्द क्या होगा ओन्द सर्फिस डिव टू क्या होगा डिव टू डिव टू डिव टू चेंज इन या डिव टू क्या लिखेंगे रिफ्लेक्टेट फोटॉन सिल्बल ठीक है अभी कितना हो जाएगा देखो यहां से लिख सकते हो f r is equal to क्या होगा पहले तो लिखेंगे total number of reflected photon तो क्या लिखेंगे nr into change in linear momentum of reflected photon तो कितना हो जाएगा 2h upon क्या होगा lambda into cos theta हो जाएगा ही ते समझ में आए बात तो यहां से क्या लिखेंगे f r is equal to क्या लिखेंगे nr का value रखो वहां से देखो nr है तो क्या लिखो देखो 2h है ना 2h upon lambda cos theta into nr का value रखो वहां से r i lambda a cos theta है ना upon h c ठीक है देखो h c h c cancel हो जाएगा h sorry h cancel हो गया lambda से lambda cancel हो गया तो f r is equal to क्या हो जाएगा देखो 2 ठीक है a cos square theta r i upon क्या हो जाएगा c हो जाएगा a directly अब यह क्या होगा due to क्या होगा reflected photons और this is क्या होगा force on the plate due to क्या होगा absorb photons तो net force कितना होगे कौन सा फोर्स है पर्पेंडिक्लर वाला इस पे सर्फेस पे पर्पेंडिक्लर लग रहा है समझ में आया ना तब हम क्या लिख सकते हैं कारे में मैं आठ फोर्स ने फॉर्स वर्फ इसके पार्ल्ल लग रहा है तो कि क्या फोर्स नहीं या ना नॉर्माल पॉर्स नौर्मार में आट ने फोर्स है ना नॉर्मल नॉर्मल टू दा क्या होगा टू दा सर्फिस सर्फिस इस इक्वल टू क्या होगा एफ आर प्लस क्या हो जाएगा एफ ए ठीक है तो एफ नेट इस इक्वल टू क्या हो जाएगा दोनों को एड कर दो तो देखो दोनों को एड़ करोगे तो क्या मिलेगा तुमको यहां से दीख रहा है 1 प्लेस 1 प्लेस आर इंटू क्या होगा I upon C cos square क्या होगा थीटा इंटू क्या होगा बात समझ में आया है अब तुमसे कोई P radiation पुछे तो radiation ट्रेसर कितना होगा इस केस में P radiation is equal to क्या होगा F net एक फर्मुला यही याद रखो upon क्या होगा area है ना F net upon क्या होगा area तो यहां से value रख दो कि देखो क्या हो जाएगा 1 प्लेस आर ठीक है I cos square theta अपन क्या हो जाएगा C यह important result है एक फर्मुला याद रखो सारे प्रॉब्लम साब जाएगे ठीक है क्या हो जाएगा सारे प्रॉब्लम क्या हो जाएगा इभी इभी अब देखो क्या होगा यदि पर्फेक्टली रिफ्लेक्टिंग सर्फेस होगा यहां से देखो for क्या होगा for perfectly reflecting surface ठीक है R equal to क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो P radiation R equal to 1 हो जाएगा सोरी 0 नहीं होगा क्या हो जाएगा देखो 2i upon c cos square क्या होगा थीटा अब थीटा कोई भी वैलू दिया होगा तो मिया आप दो आप चला जाएगा यदि नॉर्मा एजिटेंस होगा तो थीटा equal to क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा ठीक है उसके बाद क्या होगा फॉर् परफेक्ट्ली एब्जर्बिंग सर्फेस absorbing surface r equal to 0 हो जाएगा है न तो यहां से लिख सकते है p radiation is equal to क्या हो जाएगा r 0 कर दो i cos square theta upon क्या हो जाएगा उसके बाद तुमको जो value find out करना है तो मसानी से क्या कर सकते हो value find out कर सकते हो ठीक है क्या कर सकते हो तो मसानी से find out कर सकते हो तो इस type का problem जब भी आपको swap करना हो तो सबसे पहले क्या करना है momentum का photon momentum का momentum लिखो momentum का photon नहीं momentum लिखो ठीक है change in number of photon per second calculate कर लो change in linear momentum लिखो Newton's loss के अंसार हम क्या बोल सकते है rate of change in linear momentum is equal to क्या होगा external force ठीक है तो उसको यूज करके हम क्या कर सकते है इसको solve कर सकते है एक पार्ट था आप लोग HC वर्मा भी questions दिया हुआ है तो इस पर आप practice कर ले ना कि हमकी पूछा जाता है even HC वर्मा photoelectric effect के HC वर्मा का ही questions कर दा हो अच्छे-च्छे questions दिये हुए है ज्यादा जदी कम टाइम है तो हम HC वर्मा कर जाएंगा बहुत अच्छे-च्छे question दिये हुए है उसमें तो उसको ही तुम कर जाओ तो यह radiation pressure में बस इतना ही है इससे जादा खुछ नहीं है इसको क्या करना खुद से अब इसके बाड़ प्राइब कर लेना तो तो यह बहुत पॉस्टन्स मैं आपको बताता लेकिन अभी हम उसकी बारे में देखेंगे बाद में हम आते हैं का आप फोटोएलेक्रिक एफट ठीक है जो इंपोर्टर पॉइंट है फोटो एलेक्रिक एफेक्ट आप आप या होगा दो ठीक है इसको क्या बोलते हैं पी फोटो एलेक्टिक एफेक्ट ठीक है अब देखो क्या होता है फोटो एलेक्टिक एफेक्ट में क्या होगा कि जब भी क्या होगा किसी भी मेंटल सर्फेस पे है ना, light of sufficiently small wavelength, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, वो मैं आपको बता रहा हूँ, जब incident होता है, किसी भी metal surface पे, कोई भी light जिसका wavelength छोटा हो, बहुत ही छोटा हो, है ना, यदि incident होता है, तो वो क्या करता है, कि metal surface पे, I mean, metal के अंदर जो electrons हैं, उनसे क्या होता है, collide होता है, अब मैं भी ध्यान रखना है कि collision में क्या होता है, collision में क्या होगा, कि momentum and energy जो होता है, क्या होता है, क्या होता है, तो क्या होगा, momentum and energy क्या होगा, क्या होता है, लेकिन, क्या होगा, photons क्या होगा, creation भी होगा, और absorption भी होगा, ठीक है, I mean, photons क्या होगा, absorb भी कर लिया जाएगा, और create विड़े क्या जाने आप और ऑफोट्राइब एनरजी का फोटोन होगा थीक है जब क्या होगा खोई भी सर्फेस है इसे मादों किया है मेटल सर्फेस है तो उसमें लार्ज नबर अब क्या है तो जब लाइट क्या होगा इंसिदेंस होगा तो लाइट क्या है फोटोन से होगा तो फोटोन से क्या होगा इसा नहीं होगा अधिरीन क्या होगा इंटर फोटोन से फोटोन क्या होगा क्या होगा तो एक पूंके पास एनर्जी इम्पाड करतेगा अब इसके पास यदि sufficient energy होगा ते क्या करेगा metal से क्या हो जाएगा skip हो जाएगा समझ में आ न मेटल से क्या हो जाएगा skip हो जाएगा तो इस phenomenon को हम क्या बोलते हैं इस phenomenon क्या बोलते हैं photo electric effect बोलते हैं फोट אותו electric effect I mean क्या होगा कि emission of electron from a metal surface when a sufficiently a small ओड़ाइट आफ सब्सीन्टली एस्मॉल व्यवलेंद अफॉपन एट कॉल फोटो अलेट्रीक इवेक्ट में अट-उस हम लाइट अजी घुंच करके हम क्या करते हैं धुर्मNS को एमित करते हैं सब्सक्राइब नियों करते हैं तो जैसे देख लो एक है कोई मेटल सर्फिस मेडल है क्यों अहीं इसमें पाई लाज नमबर और है एलेक्ट्रॉन से हैंने ईलेक्ट्रॉन होना है यह सब क्या है टीक है यही समझ ना यह न है यह तो जब क्या होगा कि light इस फोल होगा यहां भी electron हो सकता है surface पे है ना ऐसा कोई जरूरी नहीं है surface पे क्या होगा ठीक है तो जब क्या होगा light जो होगा क्या होगा यह इस आर एलक्रोंस और एक हों से है free electrons फ्री एलक्रोंस ठीक है क्या है free electrons तो क्या होगा कि जब क्या होगा light यहां से क्या हो रहा है incident हो रहा है इस photon यहां incident होगा तो यहां से क्या होगा के यह tiden होगा एसक्ट होगा हां इस में ऐसा हो जो लाइट होका इसुट हो जाया और यह Aegis हो अधीक फोटॉन पे क्या होज़ा सीच होगा ईसकिया होगा और आफ हो सकता हैu यह जो photons क्या होते हैं एमीड होते है फोटो एल्क्टोंस छीक है क्या होगा फोटोएलेक्टोंस ठीक है लाइट है लाइट लाइट ओप Знаffizints समाल एबलांद थीक है यह क्या होगा सf cuanto फ्रॉटर्ब कीति होता है इसी फ्रॉसेस क्या बोलते हैं फोटो Heck Um बोलते हैं फोटोफील सकते हैं सबसंदेब इसलिख सट थैंति प्रंडंती क्या होगा कि वें फोटोचीघ की वें बयांती डेपनिश्यन लेते हैं कि कि बैस यह ई और सुफिसेंटली एस्मॉल वेवलेंथ वेवलेंथ इंसिदेंस इंसिदेंस ओन एह क्या होगा ओन ए मेटल सर्फिस metal surface metal surface electrons electrons are ejected or emitted ejected from the क्या होगा from the surface this phenomenon this फ्यर्णवेनों इजन इस लोट इस भर इस वार्ण फोट और अलाक्तिए इस फार्ड फोटो आ थिक यह लोट्ड झी कि वार्डड फोटो अलेप्र फोटो आ ट्रिक इजेक्टेड़ एलेक्पोंग, स्सूल छागे सुमान दूष समधा, इस इस फोटो फोकेधू इसको क्या बोलता है, जो यह ऐलेक्टव सेग्फुरों एक उसक्वाइब उसक्या बोलता है, यह फोटो अब देखो चाहरेख हमें गनोर जरूए में यह कि लायर जहें किसी भी surface पे इंस्ड अप्रिंच होगा तम ऐसा फॉटो एल्टिक होगा ऐसा नहीं होगा इसलिए मैंने यहां भटाया कि sufficiently क्या होना चाहिए अब स्मॉल वैबलेंथ जिसकों क्या बोलते हैं बाद में हम पढ़ेंगे इसमें cut-off wavelength भी कुछ बोलते हैं कि cut-off wavelength यह दी क्या होगा, value क्या होगा, इसका कम होगा, wavelength, I mean instant light का तभी क्या होगा, photoelectric effect होगा, otherwise photoelectric effect नहीं होगा, तो यहां क्या होगा कि जब क्या होगा, अब देखो एक photon के पास energy कितनी है, e is equal to kya, e is equal to lc upon kya है, lambda, यही है न, तो यह क्या होगा, कि हो सकता है कि जब यह collide करे, electron से तो क्या करेगा, यह पूरा अपना energy जो होगा, उसको vip up कर देगा, अब यह भी हो सकता है, कि इतना energy लेने के बाद, अब यह देखो, surface वाला जो electron होगा, वो तो आसानी से क्या हो जाएगा, escape कर जाएगा, क्योंकि वो other matter atom से collide नहीं होगा, समझ महां हा, लेकिन ऐसे भी हो सकता है कि क्या होगा, कि यह गया होगा, यह सबसे होगा, यहां किसी भी surface से क्या होगा किसी भी metal surface से electron eject होगा या नहीं होगा वह हम कैसे decide करते हैं तो यह work function होता है work function किसी भी क्या होता है किसी भी metals का क्या है प्रपर्टी होता है ठीक है इसको metal भी बोलते हैं और इसको emitter भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको ? एमिटर भी बोलते हैं मीटर प्लेड भी बोलते हैं आगे हम पढ़ेंगे समझ में आ तो वर्क फंक्षन पर क्या होता है ? कुछ क्या होता है ? क्या होता है ? कि the amount of energy the minimum kinetic energy required by the electron to become free from the metal surface सब्सक्राइब यहां पढ़ेंगे वर्ट फंक्षन होता है जिसको पढ़ेंगे तो मैंने क्या बताया कि कोई जरूरी नहीं है कि इतना एनर्जी फोटोंच होगा इंपार्ट करेगा तो एलक्ट्राइब होते हैं उसके बाद ही होता है फिसको हम वन बाई बन देखेंगे तो पहला हम सब्सक्राइब तो इसको इसके क्या सिद्सव नोरक करते हैं ठीक है यह क्या होगा रणग क्या होगा मेल रणी मिनमूं energy energy required by electron electrons to become free become free from metal surface is or work function is work function energy need loss energy work function बेंचैंब तुषम्सन जो वता है यहाद रखना इसको हम क्या बोलते हैं वरक फंक्षण बैंचैनल क्या होगा वर्क फंक्षण क्या होगा till वह Теперьे और मेंटर नेचर अब क्या होगा नेचर क्या है और इसी कौं हम होता है नेचर और क्या होगा नेचर ओप एमिट्र क्या होगा एमीट्र ज्याद रखना एक स्वीट में यह प्रखें किया। तो आगे निच्षोर्ट्र.ियान और पायएमे स Yani Suppертв और यह उद्यूकों यह कि नेचर भेलना की इस मैटल का नेचर क्या है सबस्काइब कों से एलिमेंट से मिले कौहंता है ठीक है उसके नेचर पर पे क्या होगावDipend करेगा क्या गारी संब इला आंग्सन के याद रखना कि बनग इन सा है इस लाइट यदि इस लाइट की इंटेंसिटी आई है तो उससे क्या होगा हो इंडिपेंडेंट होगा तो यहां लिख लेंगा है वर्क फॉंक्शन वर्क फॉंक्शन देजनट देजनट डिपेंट इंट देजनटबलको इंटै यहांट जाओ के लिखन ऐ क्यांग आँ सबस्क्किया अंटी आऑ इंटी एंटाओ इंट्ट इंट्टव स्टलबलकों अ में इन 거지 अ क्या वर्क सर्क्टॉ ओम लेंगा लेंगां धर बॉliches लेंगां आप क्या होगा इंसिदेंट लाइट इसे तो यह कभी उस पर एच सब्सक्राइब करेंगा किया होगा को सब्सक्राइब क्रिख सब्सक्याज में वहां कॉस्त हैं क्वेट का निकार बेल्सक्राइब डिपेंट करेंड और चफ़ोड सबना पेट पेफेड करेगाया?. भरक फंक्शनक स्वार्व करेंगा?. नहीं करेंगा ? क्या होता है ? और फंक्शन जो होगा, तो यहां देखो अब इसके बाद अगला पॉइंट लिखना है जो इंबॉर्ट बहुत ही इंबॉर्टन क्या है कि यह देखा गया एक्स्परिमेंटली कि वर्क फंक्शन का जो वैलू होता है वर्क फंक्शन यह याद रखना वर्क फंक्शन either finite is equal to क्या होता है कि आइननाइजेशन एनर्जी डिभाइड़ भाइड़ वाइड किया होता है अग्समाइजेशन ए definitive नहीं है ये कभी भी गल्टी मत करना कि दोनोंगे वैलू क्या आईनाइजेशन एनर्जी क्या है किसी भी को atom से free करने के लिए minimum energy जितनी देनी पड़ती है उसको हम क्या बोलते है यहाँ क्या है कि minimum energy required by the electron to become free from the metal surface not from the atom, atom से नहीं, metal surface से free होने के लिए उसको जितने energy की ज़रत होती है कि उसको हम क्या बोलते है जड़आ है और एक्टम से अधिकरने के लिए जितनी एनरजी जरत होगी उसको क्या दो क्या ओगा वर्खफॉंशन्षों इस ईक्वल डू क्या होगा हाफ आफ इन जसन एनरजी कभी कभी क्या तो फाई Nut is equal to Ionization energy divided by 2 थीक है Ionization energy divided by 2 तो अब क्या होगा देखो जब क्या होगा photons क्या होगा when light यहां लिखेंगे अब कुछ point लिख लेते हैं अब देखो क्या होगा कुछ क्या होगा ऐसे बोलो कि क्या होगा photon electron से collide होगा तो electron को कितना energy पार्ट करेंगा होसकता एनर्जी इंर्जी आगरीजिक TáНशाकिside Article अब इस एनर्जी का łegenप कई पार्ट में होगा यह तो यह लेक्टोन, ऊब तो कुछ पार्ट आफ एनर्जी को घाएगा यह क्या होगा कि यहां से Garas में संदरन में किया होगा में संदर में में किया होगा कुछ एनर्जी खर्च हो गां कि वर कम सब Consumer doctor on launch उन्हें कि है वroneक्ट कनेशन किया होगा कि हो सब्सक्राइब कर के अधर साम अ पर विर को दृटावा atoms and enhance during collision it will lose some amount of energy अगो एनर्जी कहा से देखो जब यहां कहा हो जाएगा जब एनर्जी और कुछ लॉस कर देगा तो उसकी एनर्जी कितना हो जाएगी E minus क्या होगा finite minus क्या हो जाएगा some energy और वही एनर्जी क्या होगा kinetic energy of the photo electrons होगा क्या from the conservation of energy अरे क्या होगा कि जितना energy incident हुआ I mean जितना energy इंपार्ट हुआ उसमें से कुछ energy क्या होगा work function किramos में क्या चला जाएगा कुछ energy क्या होगा किसके पूर्म न है हीड के फॉर्म न हो जाएगा तो तुटल अनर्जी क्या होगा उसका of the kinetic energy photo electrons कै क्या होगा क्या होगा energy incident minus finite minus क्या हो जाएगा जितना energy क्या होगा collision में loss हुआ यह बात समझ में आए तो हम यह लीख सकते हैं इसी को क्या बोलता है Einstein photoelectric effect हम बोलते हैं क्या बोलते हैं Einstein photoelectric effect एक्वेशन बोलते हैं Einstein ने experiment किया और उन्होंने यह relation figure out गया, तो यहाँ से हम क्या लिख आई यही बात संध में आया, तो तो आज हम क्या लिखेंगे यहाँ, कि क्या होगा कि when, when, क्या होगा, when, when light, कुछ point लेजीन लेट देता हूँ, when light, incidence, incidence, on क्या होगा, on, metal surface, metal, ऐसे स्टीक है एलेक्ट्ट्रॉन क्या है मैतल सर्फिस फोट् PREM क्या होका फोट्रॉन तुल में पोलाइड कुलाइड भीत वह एलेकट्रॉन ये याद रखना कि एक फोट्रॉन एक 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 ओलते के साथ ही बॉलाइड और अब and give up its energy, energy, ठीक है, hc upon lambda to electron, ठीक है, कितना energy होई पार्ट कर देगा, hc upon क्या हो जाएगा, लेमडा, अब यह energy जो होगा, वो दो पार्ट में क्या होगा, यूज होगा, हम दो क्या करना है कि यहाँ, अरे, electron जब metal surface ले लिख लेगा, तो उसके पास kinetic energy होगा, तभी तो बाहर आएगा, नहीं तो यह तो क्या होगा, free just हो जाएगा, तो kinetic energy जीर होगा, इसके surface पर घुमता राएगा, तो उसको हमें, इस action थोड़ी बोलेंगे, तो यहाँ क्या होगा, क्या होगा, कुछ पार्ट में क्या होगा, तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ से, देखो द्यान से, हम क्या लिखेंगे, इस सम पार्ट आफ एनर्जी, अब देखो क्या होगा, कि सम पार्ट, अगला को है, क्या होगा, तो, when light incident on metal surface, proton will collide with electron and give up, its energy, hc upon lambda to electrons, now, now, electron, क्या होगा, electron, will use energy, hc upon क्या होगा, hc upon lambda in, following, in following, following way, और following way में क्या क्या होगा, ही मैं बता रिता हूँ, अब देखो क्या होगा, पाहला क्या होगा, कि some amount of energy is being used as a function, अब क्या होगा, as work function, क्या लिगेंगे, इसी मैं से, तो, sum क्या होगा, sum energy is used as, work function of क्या होगा, work function, work function of क्या होगा, work function finite of metal, ठीक है, second क्या होगा, कि some amount of energy, क्या होगा, अब इव, तो यहां से, if क्या होगा, if, electron, electron may collide, collide with, क्या होगा, with, atoms, atoms present, in क्या होगा, present in क्या होगा, metals, then क्या होगा, then, some amount, some, of energy, some energy, energy from, क्या होगा, from, hc upon lambda, में, use, in the form of क्या होगा, in the form of क्या होगा, heat, ठीक है, और क्या होगा, remaining जो energy होगा, some amount of energy being used, in the form of क्या होगा, अब देखो क्या होगा, हैंस क्या होगा, of energy, some energy from, क्या होगा, some energy, energy from, क्या होगा, from, some energy from, क्या होगा, some energy from, hc upon lambda, में, some energy from, hc upon lambda, is, used, as, a, kinetic energy, kinetic energy, ठीक है, अब हम लिख सकते हैं, क्या होगा, अब देखो क्या होगा, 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 तुम यहां से लिख सकते हो, काइनेटिक एनर्जी यदि तुमसे पूछा जाए कि काइनेटिक एनर्जी कितना लिख सकते हो तो लिख सकते हो निखो यहां से लिख सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी बहुत इंपोर्डन डिजल है तुमको सोचना चाहिए क्या होगा कि काइनेटिक एनर्जी और फोटो एल होगा heat में क्या होगा convert हो जाएगा समझ में क्या हो जाएगा heat में convert अब मैं आप से बोलू कि maximum kinetic energy क्या हो सकता है तो आप क्या बता होगी देखो तो यार यह फाइनल क्या है फाइनल तो constant होगा फाइनल किस पर डिपेंड करेगा कि जिस मैटल पे किया है light incident हो रहा है यह फिक्स हो जाया गा यह दि हम वेवलेंद भी फिक्स कर दें लाइट का वेवलेंद फिक्स कर दें डिवन फ्रिक्वेंसी अफ लाइट यूज करें उस सिच्वेशन में कि जो है क्या है कि मैक्स और मिन किस पर डिपेंड करेगा इस पर डिपेंड करेगा यह तो जीरो भी हो सकता है हो सकता है कि यह जाए फोट एलेक्ट्रोंस क्या होज़ा किसी इजय किसी बी मैटल और फिर किसी बी एक और इंटम से Friends झांने और दनमे नहीं होगा तो एंगमालीचीव के फॉर्म में क्या होगा to make free from the surface just make free from the surface उसमें खर्च हो गया और कुछ energy यदी क्या होगा electrons during ejection क्या होगा atom से collide होगा तो heat के form में क्या होगा खर्च होगा तो from conservation of energy हमने क्या किया यह equation दिख दिया अब यहां से हम बोल सकते हैं कि k-max क्या होगा की मैक्स के लिए क्या होना चीए हीट को क्या होना चीए जीरो होना चीए यह बोल सकते हैं तो यहां इसका मतलब हो सकते हैं कि मैं काइनेटी के अनर्जी जो वैलू होगा हो क्या होगा इससे क्या हो सकता है K E max से अलवेच क्या होगा छोटा होगा तो हम यहां लिख सकते हैं 4 क्या होगा 4 और K E max Max क्या हो सकता है देखो तो Heat Heat must be क्या होगा 0 तो हम यहां से लिख सकते हैं K E max Is equal to क्या होगा H C upon क्या लिख हैंग Lambda minus finite और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं K E max Is equal to क्या होगा H F minus क्या लिखे हैंगा समझ में आई बात तो यह आपको क्या करना है यह photo electrons का क्या है kinetic energy This is the kinetic energy of photo electrons Kinetic energy of photo electrons ठीक है यह समझ में आया ना तो kinetic energy जो होगा photo electrons का क्या हो सकता है क्या हो सकता है यहां से हम बोल सकते हैं K E अब photo electrons क्या होगा less than equal to क्या होगा K E max और क्या होगा equal to क्या हो सकता है 0 भी हो सकता है इसी के बीच क्या होगा उस electron का कोई भी kinetic energy होगा समझ में आना कि max और zero के बीच photo electrons का kinetic energy होगा ठीक है इसी के बीच क्या उसका kinetic energy हो सकता है इसी को हम क्या बोलते हैं Einstein photo या Einstein photo electric equation बोलते हैं उन्होंने experiment किया और इस relation को क्या किया डिराइट किया और उन्होंने बता है कि light जो होता है उसका nature क्या होता है पार्टिकल नेचर का होता है ठीक है तो आज की क्लास में बस इतना ही इसके आगे क्लास में कल हम इसको पढ़ेंगे और फिर experimental verification of photoelectric effect पढ़ेंगे जो आपका photoelectric effect चाप्टर खतम हो जाएगा ठीक है तो आज की क्लास में बस इतना ही ओके थैंक्यू आप इसे प्रैक्टिस करते रहें क्योंकि जही मेंस के लिए और एडवांस के लिए बहुत ही इंपोर्टन चाप्टर है मैंने बोला ना कि nuclear physics photoelectric effect I mean atomic structure यह तीन-चार चाप्टर ऐसे हैं जो एडवांस में साथ 2-3 questions होते हैं तो आप इसको भी अच्छे से प्रैक्टिस करोगे अच्छे से प्रैक्टिस करो इसको क्योंकि कि chemistry में भी तुम पढ़े हो और physics में भी बढ़ रहे हो तो इसमें ज्यादा मुझे नहीं लग रहा हो और किवल इसमें 5-6 रिजल्टी है दूसरा कुछ नहीं है और थोड़ा सा आपको का यूज किया हुआ है तो उसको यूज ज्यादा करने की जरत नहीं है प्रिवियस यर ओल कोस्टिंज एंड एच्छी वर्मा ठीक है ओके थैंक्यो